नमस्कार दोस्तों, मैं Ashok Kumar, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel the perfect civil engineering. तो आज हम बात करेंगे बीघा का क्या माप होता है और बीघा किस तरीके से निकाली जाती है। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि बीघा हर जिले की अलग अलग होती है, अलग अलग क्षेत्र के अंदर अलग अलग तरीके से बीघा को मापा जाता है। तो हम जो यहाँ की बात करें, अगर आज राजस्थान शेखावाटी झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें तो उसके अंदर बीघा को 108 फीट लंबाई, 108 फीट चौड़ाई, 108 बाई 108 का बीघा बनता है। तो उसका स्क्वायर फीट किस तरीके से निकालेंगे और उसका स्क्वायर मीटर किस तरीके से निकालेंगे और स्क्वायर गज, वर्ग गज अगर हम करें बात तो किस तरीके से निकालेंगे, तो ये सब बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो देखते हैं वीडियो। वीडियो देखने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, अगर चैनल को अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें।
किसी भी ज़मीन या प्लॉट का माप निकालने के लिए सबसे पहले हमें उसकी लंबाई चौड़ाई का पता होना बहुत ज़रूरी है। तो बात करते हैं हम ज़मीन मापने का पैमाना। और अगर हम बात करें राजस्थान की, तो राजस्थान के अंदर भी हर जगह हर ज़िले वाइज अलग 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 तरीके से बीघा का माप होता है और अलग तरीके से ही मापा जाता है। तो अब सबसे पहले हम बात करेंगे फिट का। जैसे मान लो यहाँ पे अगर हमें ज़मीन का बीघो निकालना है तो हम बात करते हैं कि यहाँ हमारे लोग में यहाँ पे 108 गुणा 108, अगर 108 लंबाई है और 108 चौड़ाई है तो उसको एक बीघा बोलते हैं और उसका जो टोटल होता है वो ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ है। तो ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ क्या हो गया, इसके अंदर स्क्वायर फीट हो गया। एक बीघा के अंदर कितना स्क्वायर फीट हो गया, ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ। फिर हम बात करें गज की, तो गज निकालने के लिए हमें क्या करना होगा कि ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ के अंदर हम नौ का भाग देंगे। तो अभी आप अगर सोचते होंगे कि ये नौ कहाँ से आ गया, ये भी मैं बताऊंगा। तो इसका जो है उत्तर आएगा बारह सौ छियानवे, एक हज़ार दो सौ छियानवे इसका उत्तर आएगा। तो अपना क्या हो गया, एक हज़ार दो सौ छियानवे हो गया वर्ग गज और चौसठ एक ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ हो गया फीट। और अभी अगर हम बात करें नौ, तो नौ का मैं आपको बता दूं, एक वर्ग गज जो जगह है उसके अंदर नौ फीट जगह होती है। और एक वर्ग गज की अगर लंबाई चौड़ाई की हम बात करें तो तीन लंबाई तीन ही चौड़ाई ही, तो तीन को तीन से गुना करेंगे तो उसका होगा नौ। तो इस तरीके से यहाँ पे आ गया नौ। और इस नौ का जो है वो अपने पास जो फुट है ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ, उसके अंदर भाग देंगे तो भाग देने के बाद जो आएगा वो होगा एक हज़ार दो सौ छियानवे। इस तरीके से हो गया अपना वर्ग गज का जो माप है वो इस तरीके से हो गया। अब बात करेंगे हम वर्ग मीटर की, तो वर्ग मीटर के लिए हमें क्या करना होगा कि ग्यारह हज़ार छः सौ जो चौंसठ अपने पास संख्या है उसके अंदर भाग देंगे दस पॉइंट छिहत्तर उनचालीस दस का, और इसका जो उत्तर है वो आएगा एक हज़ार तिरासी पॉइंट बासठ वर्ग मीटर। तो इस तरीके से हम एक बीघा का फुट भी निकाल सकते हैं, वर्ग गज भी निकाल सकते हैं, वर्ग मीटर भी निकाल सकते हैं। और यही माप अगर हमें पाँच बीघा का निकालना है तो वो भी इसी तरीके से निकलेगा, और अगर यही माप हमें दो बीघा का निकालना है तो वो भी इसी तरीके से निकलेगा। तो हम इसी फार्मूले से ये सब माप निकाल सकते हैं। और हमें अगर किसी प्लॉट का गज निकालना है तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, प्लॉट की लंबाई गुणा चौड़ाई करें और उसके बाद नौ का उसमें भाग लगाएं। तो इस तरीके से अपने सामने जो प्लॉट का वर्ग गज है वो अपने सामने आ जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, आगे लेकर आऊँगा कुछ खास नई जानकारी। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद।